ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामना। मित्रों, होली 2022 की बात करें तो इस बार बड़ा कंफ्यूजन है, क्योंकि पंचांग जो है वो कह रहा है कि होली 18 तारीख को है, लेकिन गूगल जो है वो बता रहा है कि 19 तारीख को होली है। तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज्ड हैं। क्या है ये कंफ्यूजन, इसको समझना ज़रूरी है। तो हम आपको इस वीडियो में पूर्णतः इसी बारे में बताने वाले हैं। जी हाँ, वैसे तो होली जो है वो हर वर्ष फाल्गुन महीने की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। फाल्गुन पूर्णिमा के दिन क्या होता है कि होलिका दहन किया जाता है और अगले दिन प्रतिपदा होती है, यानी कि पहली तिथि होती है चैत्र महीने की कृष्ण पक्ष की, और उस दिन रंगोत्सव मनाया जाता है। लेकिन इस साल ऐसा तिथियों का संयोग बना है कि उलझन बढ़ गई है, क्योंकि पंचांग में 18 मार्च और गूगल में 19 मार्च, तो ये उलझन समझना जरूरी है कि है क्या चीज़। तो पंचांग की गणना के अनुसार होलिका दहन इस साल 17 मार्च यानी कि गुरुवार के दिन हो जाएगा। रंगोत्सव जो है वो रंग गुलाल वाली होली 18 मार्च यानी कि शुक्रवार को होगी। दरअसल इस साल हुआ क्या है, फाल्गुन पूर्णिमा की तिथि का आरंभ 17 मार्च को दोपहर 1:30 पर होगा। पूर्णिमा तिथि 18 मार्च को दोपहर 12:48 पर समाप्त हो जाएगी। इसी वजह से कंफ्यूजन बढ़ी है। अब होलिका दहन का नियम और धर्म ग्रंथों में वर्णन क्या मिलता है उसको समझते हैं। धर्म सिंधु नामक ग्रंथ में बताया गया है कि सा प्रदोष व्यापिनी भद्र रहित ग्रहा, यानी कि होलिका दहन पूर्णिमा तिथि में भद्रा रहित काल में करना चाहिए। साथ ही साथ इस ग्रंथ में कहा गया है कि यदि प्रदोष काल में भद्रा हो और निश्चित काल में पहले भद्रा समाप्त हो जा रहा हो, तब भद्रा के समाप्त होने पर निश्चित काल यानी कि मध्य रात्रि से पहले होलिका दहन कर लेना चाहिए। लेकिन ये नियम इस साल लागू नहीं हो पा रहा है, क्योंकि तिथियों का ऐसा संयोग बन रहा है। तो 17 मार्च को प्रदोष काल में होलिका दहन उत्तम रहेगा इस साल की बात करें तो। जी हाँ, इस साल 17 तारीख को प्रदोष काल में भद्रा है और मध्य रात्रि में भी भद्रा का साया बना हुआ है। इसके साथ ही अगले दिन प्रदोष काल से पहले ही पूर्णिमा समाप्त हो जा रही है। ऐसे में धर्म सिंधु के एक अन्य नियम के अनुसार जिस दिन प्रदोष काल में पूर्णिमा हो उस दिन भद्रा मुख काल को छोड़ करके होलिका दहन कर लेना चाहिए बताया गया है। इसी नियम के अनुसार साल 2022 में होलिका दहन किया जाना चाहिए और किया जाएगा। और 17 मार्च को शाम को 6:33 से रात के 8:58 के दौरान प्रदोष काल में होलिका दहन किया जाना शास्त्र सम्मत रूप से उत्तम होगा, क्योंकि इस समय में भद्रा का साया नहीं रहेगा। इस नियम के अनुसार होलिका दहन 17 मार्च को किया जाएगा और रंगोत्सव जो है यानी कि जिसे हम घुलंडी भी बोलते हैं वह 18 मार्च को की जाएगी। होलिका दहन का समय और मुहूर्त समझ लीजिए 2022 के लिए। फाल्गुन पूर्णिमा आरंभ जो हो रही है वो 17 मार्च को 1:30 पर और फाल्गुन पूर्णिमा समाप्त हो जाएगी 18 मार्च को 12:48 पर। भद्रा मुख काल जो है 17 मार्च को 10:14 से 12:11 तक रहेगा। भद्रा पुक्ष जो है काल वो 17 मार्च रात 9:04 से 10:14 पर रहेगा। होलिका दहन का समय 17 मार्च शाम को 6:33 से 8:58 का होगा। अब ये अलग अलग एरिया में भी अलग अलग हो जाता है तिथि का घाट बाढ़, तो इस वजह से अलग अलग कई बार देखेंगे तो पंचांग में भी फ़र्क आता है। क्यों? क्योंकि जो स्टैंडर्ड टाइम होता है उसका फ़र्क आता है। इस वजह से आप देखेंगे कि बहुत सारा कन्फ्यूजन रहता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हम कौन से एरिया में हैं, हमारे एरिया में कौन सा पंचांग चलता है, उसके अनुसार भी आप ये देख सकते हैं। तो अगर किसी को कन्फ्यूजन है तो कमेंट कर सकते हैं, हम आने वाले दिनों में डिटेल वीडियो इस पर बना देंगे। और आप अपने एरिया के साथ कमेंट करेंगे तो और ज़्यादा बेहतर होगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जिस एरिया का कमेंट होगा हम कोशिश करेंगे कि उधर के तो वीडियो को ज़रूर कवर करें। ये आज की वीडियो रही, उम्मीद है ऐसी जानकारी आपको पसंद आ रही है। ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी जानकारीपूर्ण वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएँ नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। आप देख रहे हैं Jeevan Raksha चैनल। फिलहाल विदा लेते हैं इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें, प्रेम से बोलें ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।